जय हिंद दोस्तों, welcome to study for genius. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे SSC GD के बारे में कि दोस्तों यहाँ पर आप सभी के नॉर्मलाइजेशन में कितने नंबर बढ़ेंगे और कब तक बढ़ेंगे और आपका जो रिजल्ट है वो कब तक जारी किया जाएगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं आप सभी को बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बताने जा रहा हूँ कि आप सभी कैसे चेक कर सकते हैं कि आपके इतने नंबर बढ़ेंगे। जी हाँ दोस्तों, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, तभी दोस्तों आपकी समझ में ये वीडियो आने वाला है। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों इससे पहले अगर आप यहाँ पर यूपी पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं तो आप दोस्तों चक्षु पब्लिकेशन की सबसे बेस्ट बुक ले सकते हैं, जो कि आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छी बुक रहने वाली है, जिसमें आप सभी को तीन हज़ार प्लस क्वेश्चन मिल रहे हैं और पाँच आप सभी को सॉल्व पेपर मिल रहे हैं। तो दोस्तों इस बुक को आप ले सकते हैं, इसका जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने यहाँ पर आपको दे दिया है। अगर आप इसे ऑफलाइन परचेस करना चाहते हैं तो अपने नज़दीकी बुक सेलर से भी आप इसे ऑफलाइन परचेस कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर एसएससी, ये दोस्तों यूपी पुलिस की जो बुक है ये दो आती हैं, चक्षु पब्लिकेशन की यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, यूपी पुलिस के रिगार्डिंग। तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी इन दोनों बुकों को ले सकते हैं, जिसमें एक में आपको गाइड मिल जाती है और दूसरी है दोस्तों प्रैक्टिस सेट। तो प्रैक्टिस सेट में आपको दस प्रैक्टिस सेट मिल जाते हैं और आठ आपको सॉल्व पेपर मिल जाते हैं। तो दोनों बुकों का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है, वहाँ पर जाकर परचेस कर सकते हैं। और यहाँ पर जिन्हें ऑफलाइन लेना है तो ऑफलाइन भी अपने नज़दीकी बुक सेलर से ले पाएंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आप सभी के नॉर्मलाइजेशन में कितने नंबर बढ़ेंगे उसको लेकर काफ़ी ज़्यादा दोस्तों एक यहाँ पर वेबसाइट वायरल हो रही है, जो कि है रैंक आईक्यू। जी हाँ दोस्तों, रैंक आईक्यू पर आप अपनी जो रैंक है वो भी चेक कर सकते हैं और आप सभी के नॉर्मलाइजेशन में कितने नंबर बढ़ेंगे वो भी चेक कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों क्या ये रियल है या दोस्तों वैसे ही मज़े लिए जा रहे हैं आपके साथ, वो भी मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने एक जो है यहाँ पर दोस्तों अपनी मतलब एक स्टूडेंट है उसका यहाँ पर जो है दोस्तों आंसर की का जो लिंक है उसे कॉपी कर लिया है, यानी आप अपने आंसर के निकालेंगे और थ्री डॉट पर क्लिक करके आप यहाँ पर जो लिंक है कॉपी कर लेंगे। उसके बाद आपको इस वेबसाइट का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा, वहाँ पर जाएंगे तो आप सिंपल इस पेज पर आ जाएंगे। तो सबसे फर्स्ट नंबर पर आपको जो है यहाँ पर सबसे फर्स्ट नंबर पर यहाँ पर दोस्तों इसके नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको उस जो है आपका जो दोस्तों यहाँ पर जो आंसर की का दोस्तों जो लिंक होगा उसको कॉपी कर देना है, ठीक है। वहाँ से आपने जो कॉपी लिंक किया होगा उसको यहाँ पर कॉपी कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यू आर यानी अपनी दोस्तों कैटेगरी को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप मेल है फीमेल है क्या है वो सर्च कर लेना है। अगर आप मेल है तो नो पर कर लीजिएगा और पासवर्ड आप कोई भी रख सकते हैं, ठीक है। जैसे पासवर्ड दोस्तों मैं यहाँ पर तीन चार पाँच छः रख लेता हूँ, ठीक है। तो सबमिट पर मैं जैसे क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पर आ चुका है आर you sure, बिल्कुल श्योर है। सबमिट पर कर देते हैं क्लिक। अब जैसे ही हमने सबमिट पर क्लिक किया तो देखिए भाई यहाँ पर आप सभी के सामने जो है आपका जो स्कोर है वो यहाँ पर कार्ड आ जाएगा। स्कोर कार्ड देखिए अटैम्प्ट तिरासी किए हैं, सॉरी अटैम्प्ट तिरासी किए हैं और करेक्ट इनके सेवेंटी हैं, यानी सत्तर करेक्ट हैं और तेरह इनके रॉन्ग हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सारा कुछ इनका जो है इनका आ चुका है स्कोर वगैरह। और इनके दोस्तों जो स्कोर है यानी नेगेटिव मार्किंग हटा के कितना आया, फाइनल स्कोर जो आया है इनका आया है छियासठ पॉइंट सेवन फाइव, यानी छियासठ पॉइंट सात पाँच इनका जो है स्कोर यहाँ पर आया है, ठीक है। ये दोस्तों इनका स्कोर यहाँ पर आया है, ठीक है। अब दोस्तों रैंक कैसे चेक करते हैं और आप सभी के नॉर्मलाइजेशन में कितने नंबर बढ़ेंगे उसके बारे में मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। तो देखिए दोस्तों करना कुछ नहीं है भाई, इस इसमें आपको नीचे थोड़ा आ जाना है और यहाँ पर जो लिखा है ना click here to check your rank, इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देखेंगे तो दोस्तों इसमें देखिए आपके इन्होंने जो है देखिए रीजनिंग में बाईस सही किए हैं और ये जो रेड कलर का आइकन दिखाई दे रहा है ना यहाँ पर, ये दोस्तों आपका दिखा देगा कि आपने रॉन्ग कितने किए हैं। इस पर जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखिए लिखा रहा है नो रॉन्ग, ठीक है। तो इसलिए दोस्तों यहाँ पर देखिए English उन्होंने नहीं किया तो English पर जीरो लिखा रहा है और इन्होंने मैथमेटिक में देखिए कितने गलत किए हैं, तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर सिंपल आप जैसे इस पर होल्ड करके रखेंगे तो तीन उन्होंने गलत किए हैं। नीचे आ जाएंगे तो दोस्तों इन्होंने देखिए यहाँ पर एक गलत किया है Hindi में, ठीक है। तो इसलिए दोस्तों इनके यहाँ पर जो है यही स्कोर आ रहा है, ठीक है। तो अब मैं आपको जो है यहाँ पर इनका जो है रैंक दिखा देता हूँ, रैंक क्या है, ठीक है। तो मैं रैंक पर क्लिक करता हूँ तो देखिए भाई यहाँ पर इनका जो रैंक है वो सब कुछ क्लियरली आ चुका है। अब दोस्तों देखिए यहाँ पर इन्होंने यहाँ पर देखिए रैंक आफ्टर नॉर्मलाइजेशन, इनकी जो रैंक है कितनी आई है यहाँ पर देखिए छियासठ सौ पंद्रह आई है, यानी उनहत्तर हज़ार में रैंक आई है इनकी छियासठ सौ पंद्रह। रैंक बिफोर नॉर्मलाइजेशन इनकी जो रैंक आई है वो आई है चार हज़ार तिहत्तर, ठीक है। और कैटेगरी रैंक आई है इनकी देखिए यहाँ पर इक्कीस सौ चौवालीस, ठीक है, यानी जो कैटेगरी है इनकी उसमें। और शिफ्ट वाइज जो रैंक आई है इनकी शिफ्ट में आई है रैंक एक सौ आठ, ठीक है, इनकी शिफ्ट में एक सौ आठ रैंक आई, यानी इस शिफ्ट में दोस्तों जितने भी बारह सौ अड़तालीस लोगों ने एग्जाम दिया था, जो अकॉर्डिंग इसके अनुसार डाटा आया, रैंक आयु के अनुसार जो डाटा इनके पास है उस शिफ्ट में एक सौ आठ नंबर पर है, ठीक है, बारह सौ अड़तालीस लोगों में। तो अब यहाँ पर दोस्तों आपने सीधा सीधा सिंपल सिंपल देख लिया और यहाँ पर मैं आप सभी को दिखा देता हूँ एक चीज़, वो आप देखिएगा, यहाँ पर वो देखिएगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर हमने क्या किया था, पहले ऐसे सेलेक्ट किया था, लेकिन इनकी जो कैटेगरी है यहाँ पर ओबीसी सेलेक्ट हो गई भाई। क्या सेलेक्ट होगी, ओबीसी। तो मेरे हिसाब से तो भाई यहाँ पर जो है इनका जो है ये गलत डाटा दिखाता है, बिल्कुल गलत डाटा है, ठीक है। इसके हिसाब से जो है बिल्कुल गलत डाटा आया है निकल के, क्योंकि वहाँ पर हमने ऐसी कैटेगरी सेलेक्ट की थी और यहाँ पर दोस्तों क्या निकल के आया है, यहाँ निकल के आया है भैया आपका ओबीसी। तो आप समझ सकते हैं कहीं ना कहीं दोस्तों घोटाला हुआ है भाई बीच में कहीं ना कहीं। तो ये दोस्तों मेरे हिसाब से तो बिल्कुल रॉन्ग है, ये रॉन्ग प्रोसेस है।
ऐसा हो ही नहीं सकता कि भाई आपका जो है यहाँ पर हमने कैटेगरी क्या सेलेक्ट की थी यहाँ पर दोस्तों, देखिए एससी सेलेक्ट की थी आप सभी के सामने पहले, लेकिन यहाँ पर ओबीसी आ गया, ठीक है। तो ये गलत है, ये बिल्कुल गलत है भाई। यहाँ पर देखिए इनके आ, जो स्कोर बैठ रहे थे वो छियासठ पॉइंट सात पाँच बैठ रहे थे, लेकिन आफ्टर यहाँ पर देखिए इनका जो नॉर्मलाइजेड स्कोर आया है वो आया है सिक्सटी नाइन पॉइंट फाइव सिक्स, ठीक है, यानी उनहत्तर पॉइंट पाँच छः इनका स्कोर आया। लेकिन वो दोस्तों देखिए ये नंबर कितने बड़े हैं, नंबर आप देख सकते हैं कम से कम दोस्तों दो ही नंबर बड़े हैं, ठीक है, दो पॉइंट दो पाँच समथिंग नंबर इनके बड़े हैं। तो दोस्तों जो काफ़ी कम है भाई, दो नंबर कैसे बढ़ सकते हैं किसी के, इतने कम नंबर नहीं बढ़ेंगे। ये दोस्तों रॉन्ग प्रोसेस है बिल्कुल, अगर आप इसको फॉलो करते हैं तो आप इसको मत कीजिएगा, मैं आप सभी से पहले बोल देता हूँ। अब दोस्तों असली प्रोसेस क्या है वो आप मुझसे पूछेंगे कि भैया असली प्रोसेस बताइए, अगर ये रॉन्ग प्रोसेस है तो। तो देखिए मैं आपको बता दूँ, असली का भी आपको वेट करना पड़ेगा। यहाँ पर कम से कम दोस्तों पाँच से लेकर बीस नंबर तक भी बढ़ेंगे, लेकिन दोस्तों इसमें टोटल दो नंबर बढ़े हैं और पहले हमने ऐसे सेलेक्ट किया था, अब ओबीसी आ गया। तो ये दोस्तों गड़बड़ है बिल्कुल मामला, ठीक है, इसके हिसाब से आप मत जाइएगा। इसमें एक चीज़ तो सही लगी मुझे, क्या आपका बस यहाँ पर आपका जो है जो आंसर की का जो लिंक है जो कॉपी करोगे उसे डालते ही इसमें बस आपका जो स्कोर है बहुत तेज़ी से बता देता है। अगर आप बहुत देर में लिखोगे कि भाई मेरे इतने गलत हैं, मेरे इतने ठीक हैं, फिर दोस्तों आप काट पीट के करोगे तो दिमाग ख़राब हो जाएगा आपका। तो इसमें बस एक चीज़ तो मुझे सही लगी कि बस उसमें आप जो है बहुत जल्दी यानी सेकंडों में आप अपने नंबर चेक कर सकते हैं कि भाई इतने नंबर हैं आपके नेगेटिव हटा के। वो चीज़ अगर आप में आपको नहीं समझ में आ रहा है कि भैया मेरे कितने नंबर बैठेंगे नेगेटिव हटा के, तो आप इसमें जाकर चेक कर सकते हैं। बस ये इसलिए तो है भैया। लेकिन भैया नॉर्मलाइजेशन का चक्कर जो अगर आप इसमें करोगे ना तो बिल्कुल दोस्तों आपका दिमाग घूम जाएगा। इसमें दोस्तों डीमोटिव कर, डीमोटिवेट करने का तरीका ये बिल्कुल डीमोटिवेट करने का तरीका है। मैं इस पर दोस्तों आपको राय नहीं दूंगा, बस राय इसलिए दूंगा कि अगर आप अपना यहाँ पर जो है आप पर चेक नहीं होता है कि भैया मेरे नॉर्मल यहाँ पर जो है नेगेटिव हटा के कितने नंबर बढ़ रहे हैं, नेगेटिव के बाद कितने नंबर बढ़ रहे हैं, तो आप इस पर चेक कर सकते हैं। बस सिंपल तरीका यही है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपका जो फाइनल स्कोर है वो नहीं दिखाता, ये ये बिल्कुल गलत चीज़ है, इसको यूज मत कीजिएगा बिल्कुल, मैं आप सभी से पहले बोल देता हूँ। बस दोस्तों अपने आप पर फोकस कीजिएगा और वेट कीजिएगा रिजल्ट का। अब रिजल्ट कब तक आएगा, तो दोस्तों आपका जो रिजल्ट है, जो रिजल्ट है दोस्तों वो आप सभी के लिए रिजल्ट जो है भाई आ, ये काफ़ी जल्दी आने वाला है, ठीक है। रिजल्ट काफ़ी जल्दी आने वाला है, यानी जनवरी के महीने में भी आपको जो रिजल्ट है वो देखने को मिलने वाला है, ठीक है। तो बस बने रहिएगा दोस्तों हमारे इस यूट्यूब चैनल पर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।